हमारे लेफ्टिनेंट उमर फयाज को किडनैप कर मार दिया गया। लेफ्टिनेंट साहब का कहना था कि मैं अपने कश्मीर को बदलूँगा और इसे दोबारा पृथ्वी का स्वर्ग बनाऊँगा। rifleman Aurangzeb खान इन्हें किडनैप कर मार दिया गया। बाद इन्हें नेक्स्ट लेवल तक टॉर्चर किया जाता है। आप video में देख सकते हैं किस तरह इन्हें इनके हाथ पैर तोड़ करके इन्हें पेड़ से बाँध दिया गया है। sub-inspector Imtiyaz Ahmad Mir को किडनैप कर मार दिया गया। मोहम्मद सलीम शाह को किडनैप कर मार दिया गया। आप video में खुद देख सकते हैं इन्हें किस तरह टॉर्चर किया जा रहा है। कांस्टेबल जावेद अहमद दार को किडनैप कर मार दिया गया। rifleman हिलाल अहमद भट्ट को किडनैप कर मार दिया गया। दोस्तों 9 अक्टूबर 2024 को टेरिटोरियल आर्मी के 162 बटालियन के rifleman हिलाल अहमद भट्ट जब अपनी छुट्टी काट कर वापस ड्यूटी जा रहे होते हैं, तभी बीच रास्ते से टेररिस्ट इन्हें और इनके एक साथी को किडनैप कर लेते हैं। इनके साथी को गोली भी लगती है, वो जख्मी रूप से घायल भी होते हैं, लेकिन किसी भी तरह वो वहाँ से बच निकलते हैं। लेकिन हिलाल अहमद भट्ट उन आतंकियों द्वारा टॉर्चर किए जाते हैं, जिसके बाद वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। उसके बाद इनका पार्थिव शरीर इनके नज़दीकी काजवान फॉरेस्ट से प्राप्त होता है। और मैं आपको बताते चलूँ कि इनके परिवार में इनके दो छोटे छोटे बच्चे और इनकी वाइफ है अभी। और ऐसी घटनाएँ कोई पहली बार नहीं हुई, बल्कि 2017 से चली आ रही है। 2017 में हमारे लेफ्टिनेंट उमर फयाज को किडनैप कर मार दिया गया और 2018 में हमारे चार सोल्जर के साथ ऐसी बर्बरता की गई, जिसमें सबसे पहले rifleman Aurangzeb खान इन्हें किडनैप कर मार दिया गया। उसके बाद Jammu Kashmir पुलिस के sub-inspector Imtiyaz Ahmad Mir को किडनैप कर मार दिया गया। उसके बाद कांस्टेबल मोहम्मद सलीम शाह को किडनैप कर मार दिया गया और उसी ईयर 2018 में कांस्टेबल जावेद अहमद दार को किडनैप कर मार दिया गया। और अभी 9 अक्टूबर 2024 में rifleman हिलाल अहमद भट्ट को किडनैप कर मार दिया गया। सबसे पहले हम बात करेंगे इस घटना के सबसे पहले विक्टिम लेफ्टिनेंट उमर फयाज के बारे में, जो 2016 में आईएमए से पास आउट होते हैं और second battalion of Rajputana rifle का हिस्सा बनते हैं। हालाँकि इनकी फैमिली स्टार्टिंग से ही इनके फ़ौज ज्वाइन करने के खिलाफ थी, लेकिन इसके बावजूद भी ये किसी तरह फ़ौज ज्वाइन करते हैं, क्योंकि इनके फैमिली को डर था कहीं इनके बेटे के साथ कुछ गलत ना हो जाए। और अंत में 2017 में वही हुआ जिस चीज़ का डर था। इन्हें टेररिस्टों ने किडनैप किया, इनके संग टॉर्चर किया गया और लास्ट में इन्हें मार दिया गया। लेफ्टिनेंट साहब का कहना था कि मैं अपने कश्मीर को बदलूँगा और इसे दोबारा पृथ्वी का स्वर्ग बनाऊँगा। दूसरा नाम आता है rifleman Aurangzeb खान, जिन्हें मरणोपरांत शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। rifleman Aurangzeb खान फोर जैकलाई का हिस्सा थे और ये 44 आरआर को सर्व कर रहे होते हैं। 14 जून 2018 को जब ये Eid मनाने के लिए अपने private vehicle से अपने घर जाते हैं, उसी बीच कुछ टेररिस्ट द्वारा इन्हें रास्ते में ही किडनैप कर लिया जाता है, जिसके बाद इन्हें नेक्स्ट लेवल तक टॉर्चर किया जाता है। आप video में देख सकते हैं किस तरह इन्हें इनके हाथ पैर तोड़ करके इन्हें पेड़ से बाँध दिया गया है।
मोहम्मद भाई के एनकाउंटर में तो ही था।
वसीम।
मोहम्मद वसीम तला।
हाँ उसमें मैं था।
इंफॉर्मेशन किसकी? तला लोगों का एनकाउंटर तूने किया।
जी।
इनके इसी साहस और वीरता के वजह से राष्ट्रपति भवन में इनके माता पिता को मरणोपरांत शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। और अभी मौजूदा वक्त में इनके दो भाई हैं जो कि खुद भी सेना में कार्यरत है। तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे Jammu Kashmir पुलिस के सब-इंस्पेक्टर Imtiyaz Ahmad Mir के बारे में, जो कि Jammu Kashmir पुलिस के सीआईडी डिपार्टमेंट के साथ काम करते थे। जब ये छुट्टी पे अपने घर जा रहे थे, इनके साथ भी सेम वही इंसिडेंट हुआ। टेररिस्टों ने इन्हें रास्ते में ही किडनैप किया, इनके साथ टॉर्चर किया गया, उसके बाद इन्हें मार दिया गया। मीर साहब अपने पेरेंट्स के इकलौते बेटे थे, जिन्होंने 2010 में Jammu Kashmir पुलिस में as a sub inspector join किया था। चौथे नंबर पर हम बात करेंगे कांस्टेबल मोहम्मद सलीम शाह के बारे में, जिनकी कहानी rifleman Aurangzeb खान के साथ ऑलमोस्ट मिलती जुलती है। कांस्टेबल मोहम्मद सलीम शाह को भी इनके घर से बंदूक के नोक पर किडनैप किया गया, जिसके बाद इन्हें बहुत ज़्यादा टॉर्चर करने के बाद मार दिया गया। आप video में खुद देख सकते हैं इन्हें किस तरह टॉर्चर किया जा रहा है। और मैं आपको बता दूं कि मोहम्मद सलीम शाह जो है अपने घर के इकलौते अर्निंग मेंबर थे, और जब इनके पार्थिव शरीर को इनके भाई कंधा देते हैं तो आप देख सकते हो वो किस तरह अपना दर्द बयां करते हैं। पांचवें नंबर पर हम बात करेंगे कांस्टेबल जावेद अहमद दार के बारे में, Jammu and Kashmir पुलिस के उस वक्त एसएसपी रहे शैलेंद्र मिश्रा के पर्सनल सिक्योरिटी ऑफिसर थे। इन्हें लोकल मेडिकल शॉप से ही किडनैप कर लिया गया, जिसके बाद बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर किया गया और अंत में इन्हें मार दिया गया। और अंत में हम बात करेंगे हाल ही में हुए इंसिडेंट के ऊपर, जिसे 9 अक्टूबर 2024 को अंजाम दिया गया टेरिटोरियल आर्मी के 162 बटालियन के rifleman हिलाल अहमद भट्ट के बारे में, जिन्हें किडनैप कर बड़ी बुरी तरीके से इन्हें टॉर्चर किया गया और अंत में मार दिया गया। आप video में खुद देख सकते हैं जब इनका पार्थिव शरीर इनके घर आता है तो किस तरह लोग जमकर नारे लगाते हैं। दोस्तों, आज के इस video में हमने ऐसी घटनाओं के ऊपर बात किया, लेकिन ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए सोल्यूशन क्या है? क्या कभी ये घटनाएं रुक भी सकती है या नहीं? भारत में बहुत बड़े-बड़े थिंक टैंकर्स हैं। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ऐसी घटनाओं से बचने के लिए कोई एक परमानेंट सोल्यूशन निकालें। और हमारी तरफ से हमारे Soldiers के लिए बस एक ही मैसेज है कि आप अपने बहुत करीबी को भी अपने आने जाने की खबर ना दें, क्योंकि आप जिसे अपना करीबी समझकर हर डिटेल्स बता रहे हैं, आपको भी नहीं पता कि एग्जैक्टली उनके माइंड में क्या चल रहा है। क्योंकि आप खुद सोचिए, एक टेररिस्ट को कैसे पता हो सकता है कि आप किस दिन छुट्टी आ रहे हैं, किस रास्ते से आप छुट्टी आ रहे हैं, आप किस व्हीकल से घर जा रहे हैं। ये तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक कोई अपना टेररिस्ट को ये चीज़ें ना बताए। अगर आपके पास कोई भी सोल्यूशन है जिसके मदद से हम लोग ऐसी घटनाओं को रोक सकते हैं, कम कर सकते हैं, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट video में नई कहानी के साथ। जय हिंद।